नमस्कार बागवान भाइयों तो आज का जो मेरा टॉपिक रहेगा वो है नाशपाती के ऊपर, पियर के ऊपर। तो आप देख सकते हो बागवान भाइयों कि अभी लगभग सभी बागवान भाइयों का की प्रूनिंग लगभग स्टार्ट हो चुकी है। तो बागवान भाइयों, जो हमारी, जो मेरी आज वीडियो बनाने का जो मेन मकसद है वो हमारी जो पुरानी नाशपाती है जिसको मोटी डंडी कहिए उसी के ऊपर है। तो इसके बाद जो मेरी नेक्स्ट वीडियो होगी तो वो होगी पैखम पियर के ऊपर। तो दोनों पियर की प्रूनिंग में थोड़ा सा डिफरेंट है, जो मैं आपको कोशिश यही करूँगा कि जो भी मैंने सीखा हुआ है दोनों पियर में, किसमें हमें किस तरह से बीना भीमा बनाना है और किसमें हमने किस तरह से ग्रोथ लेनी है। तो आप देख सकते हो बागन भाइयों कि सबसे पहले आपने जब भी आप पियर की प्रूनिंग करो तो सबसे पहले आपने यही ध्यान देना है कि जो हमारे पास जैसे जब आप हार्वेस्टिंग के बाद पियर में क्या है कि जब भी आप किसी प्लांट के पास जाओ तो उसमें आपने देखना, ये देखिए गेंद के टाइप का ये प्लांट पीछे छोड़ता है। जो जब आप इसको हार हार्वेस्टिंग में जब भी आप पियर की हार्वेस्टिंग करते हैं तो उसमें आप देखोगे कि ये देखिए गेंद की तरह, तो पुरानी जो हमारी प्रूनिंग होती है उसमें हम इसको काट देते थे, बट आपने इसको नहीं काटना है क्योंकि इसी से ही हमारा फ्रूटिंग बीमा, इसी में ही हमारा फ्रूटिंग बीमा रेडी होता है। ये देखिए आपके सामने सामने हमारे पास फ्रूटिंग बीमा रेडी हो चुका है और इसी गेंद से जो इस साल इसमें फ्रूट लगा हुआ था तो उसके बाद देखिए यहाँ पे हमारे पास फ्रूटिंग बीमा रेडी हो चुका है। तो अभी आप देखते ये देखिए बिल्कुल गेंद की तरह गोल सा बना होगा। तो जब आप अपने प्लांट के पास प्रूनिंग करने जाओ तो उस टाइम आपने इस चीज़ का ध्यान देना है कि इनको नहीं काटना है। और जो भी आपके पास नाशपाती में चार पाँच इंच की जो भी पिन्ने होती है उनको भी आपने नहीं काटना है। तो क्योंकि सेब और नाशपाती की प्रूनिंग में काफ़ी बातें ऐसी है जो आपको ध्यान देनी होगी। जैसे नाशपाती की प्रूनिंग करते हुए हमने कौन सी बातें ध्यान देनी है और उसके बाद सेब की प्रूनिंग करते हुए कौन सी ध्यान देनी है, वो मैं आपको यही कोशिश करूँगा कि वीडियो के जो भी हमने प्रैक्टिस की है, जो भी हम प्रैक्टिस कर रहे हैं, वीडियो के माध्यम से आपको हर एक छोटी से छोटी बात आप तक वीडियो के माध्यम से पहुँचा सकूँ। अभी आप देखिए कि नाशपाती में जैसे इस ब्रांच में हमारे पास हमें रिंग के पास से हम काट रहे हैं। रिंग तो मुझे लगता है कि लगभग सभी बागवान भाइयों को पता है कि रिंग चाहे एप्पल हो चाहे पियर हो, कि रिंग तो सबको पता है कि रिंग क्या चीज़ है और इसको कैसे काटना है। तो अभी आप देख सकते हो बागवान भाइयों कि पियर में आपने किन बातों का ध्यान देना है। सबसे पहले तो आपने जो इसमें गेंद बनी होती है उसको नहीं रिमूव करना है। और उसके बाद क्योंकि नाशपाती में एक चीज़ है जो हम भी, क्योंकि नाशपाती में तो हम लगभग फोर टू फाइव ईयर से ही प्रैक्टिस कर रहे हैं।
कंटिन्यू जो हमने इसमें कुछ एक चीज़ चेंज किया तो उसके हमें काफ़ी अच्छे पॉजिटिव रिज़ल्ट मिले। तो वही आप लोगों से हम अपना जो भी हमारे पास पॉजिटिव रिज़ल्ट आए उसी को ही शेयर कर रहे हैं कि आपने किन किन बातों का ध्यान देना है ताकि आपकी नाशपाती में ऑन ईयर और ऑफ़ ईयर ना हो। जैसे पहले क्या होता था हमारे पास भी नाशपाती में एक साल ऑन ईयर होना और सेकेंड ईयर ऑफ़ ईयर होना। तो उसका वही कारण था कि हमें उतना नाशपाती के बारे में नॉलेज नहीं था, क्योंकि नाशपाती में एक चीज़ ऐसा है कि इसमें ग्रोथ काफ़ी ज़्यादा होती है, जिससे कि नाशपाती के जो भी हमारे प्लांट है तो वो फ्रूटिंग बीमा उसमें नहीं बन पाता है। तो इसके लिए आपने यही ध्यान देना है कि जो छोटी चार पाँच इंच की जो पिन्ने आती है उसको छोड़ना है, जैसे जहाँ पे रिंग कट करना है वहाँ पे रिंग कट करना है, जहाँ आपको दिखे कि यहाँ पे रिंग है तो आपने, और उससे बड़ी बात कि आपने जैसे किसी की, चाहे हमारी मेरी वीडियो हो, चाहे किसी वीडियो को देख के एकदम से आपने ये नहीं है कि आ, इनके पास बीमा एकदम से बीमों की छंटाई करनी है, क्योंकि सबसे पहले आपको हमने भी लगभग पाँच से छः साल हमारे जब से हमने पियर के प्रूनिंग में चेंज किया तो हमें भी लगभग चार पाँच साल लगे, तब जाके हमारा लग लगभग सेवेंटी टू एट्टी परसेंट जो भी हमारा प्लांट है उसमें बीमा भर चुका है। तो क्योंकि क्योंकि पियर में थोड़ा सा बीमा बनाना मुश्किल हो जाता है, तो अभी आप देख सकते हो कि ये हमारा काफ़ी पुराना रिंग था, तो जब हमने इसको लास्ट ईयर कट किया तो आप देखते हैं कि इसके सामने ही लगभग चार पाँच फ्रूटिंग बीमा रेडी हो चुका है। तो ये हमने लास्ट ईयर रिंग कट किया होता, तो आप इसके रिजल्ट देख सकते हो। और क्योंकि पियर में बागवान भाइयों आपने आ, अभी आजकल जो भी प्रूनिंग कर रहे हैं या फिर जो भी बागवान भाई प्रूनिंग करने वाले हैं, तो आपने सबसे पहले यही देखना है कि इस साल की फसल, आपने ये नहीं कि आपने प्रूनिंग में एकदम से चेंज किया हो और एकदम से आप उस उसको चेंज कर रहे हो, जिससे कि आपको नेक्स्ट ईयर की क्रॉप का नुकसान झेलना पड़े। तो आपने धीरे धीरे ही चेंज करना है, चाहे आपका पियर में नॉर्मली जो हमने जो इसमें प्रैक्टिस की तो हमें लगभग चार साल के आसपास लगे, तब जाके हमारा सेवेंटी टू एट्टी परसेंट जो भी हमारे पास प्लांट थे वो बीमों से भर चुके हैं। और आपने शुरू में ही आपने ज़्यादा बीमों की थिनिंग नहीं करनी है, क्योंकि पियर में थोड़ा सा बीमा बनने में बीमा लेट बनता है, क्योंकि इसकी सेब के पेड़ के मुकाबले जो हमारा नाशपाती का प्लांट होता है, पियर का प्लांट होता है, उसमें ग्रोथ ज़्यादा होती है, जिससे कि हमारा बीमा नहीं बन पाता है। तो इसीलिए आपको शुरू में लगभग चाहे आपका आपको तीन साल लगे चाहे चार साल लगे तो आपने सबसे पहले आपने जो छोटे छोटे पिन है उनको छोड़ना है, जहाँ पे रिंग है वहाँ पे रिंग कट करना है। और जब तक आपके पास पूरा प्लांट बीमों से ना भरे तो तब तक आपने बीमों की ज़्यादा थिनिंग नहीं करनी है, क्योंकि यही चीज़ें जब आप अपने ऑर्चर्ड में करोगे तो जैसे आपने किसी भी प्लांट में आपको ये देखे कि सबसे पहले देखिए आपको जैसे गेंद, जो हमने भी जब हमने पहली बार हमने उस चीज़ को देखा, जब हमने उसकी प्रैक्टिस की तो तभी हमें पता लगा कि इस चीज़ का हमारे जो पियर है उस पर कितना कितना ज़्यादा इसका महत्व है। तो जब हमने उसको देखा तो उसके बाद ही हम सीखे कि इस गेंद, ये गेंद पीछे जब भी हमारा फ्रूट लगता है हार्वेस्टिंग के बाद, जब हम हार्वेस्टिंग करते हैं तो उसके बाद जब हमें दिखा कि गेंद के पीछे देखिए ये काफ़ी पुरानी गेंद जो हमारे पास था, उसके बाद देखिए यहाँ से ही हमारे पास फ्रूटिंग बीमा नेक्स्ट ईयर के लिए रेडी हो रेडी हो चुका है। जो हम पहले गलती करते थे कि इसको हम रिमूव करते थे। और पहले हमारी वही थी कि हम पियर में उतना नॉलेज नहीं था तो जिससे हमारा एक साल ऑन ईयर और सेकेंड ईयर ऑफ़ ईयर होता था। अभी आप देखिए जो हमने लास्ट ईयर ये देखिए वहीं से जो गेंद सी टाइप आकार की जो बची हुई है, जिसमें इस साल देखिए फ्रूट का जख्म दिख रहा है तो इसी में देखिए लगभग चार फ्रूटिंग बीमा नेक्स्ट ईयर के लिए रेडी हो चुका है। तो ये आप जब अपने पियर के प्लांट के पास जाओगे तो सबसे पहले आपने इन छोटी छोटी बातों को नोट करना है कि कि हमारे प्लांट में क्या चीज़ कैसी है। क्योंकि जब भी हम चाहे पियर हो, चाहे प्लम हो, चाहे आपका एप्पल हो, किसी भी चीज़ की जब भी आप प्रूनिंग करते हो, सबसे बड़ा जो हमारा आ, प्लांट का जो हम फ्यूचर के लिए प्लांट रेडी कर रहे हैं तो उसका सबसे बड़ा कारण हमारी होती है प्रूनिंग। अगर आप अच्छी प्रूनिंग करते हो, बिल्कुल जिस चीज़ की ज़रूरत हो उसी हिसाब से आप प्रूनिंग करते हो, तो फिर आपको आने वाले वक्त में फ्यूचर में इसकी हमेशा अच्छे ही रिजल्ट मिलेंगे और अच्छे रिजल्ट मिलेंगे, जिससे आपका खासकर जिससे हम बागवान भाई काफ़ी सालों से जैसे हमारे पास सबसे बड़ा कारण वही होता था कि एक साल क्रॉप बहुत ज़्यादा होनी और सेकंड ईयर क्रॉप ऑफ होनी, तो जैसे ऑन ईयर ऑफ ईयर हमारा चलता था। तो ये चीज़ आपने बागवान भाइयों ध्यान देनी है। और पियर में आपने चार पाँच इंच से बड़ी जो भी वाटर शूट है उसको आपने रिमूव करना है। तो जैसे आपके जो फ़र्स्ट साल है, जैसे फ़र्स्ट ईयर, जैसे जिसको आपने अपने प्लांट में जैसे बीमा ज़्यादा रेडी करना, तो उसके लिए आपने यही कोशिश करनी है कि जो भी आपके पास चार पाँच छः इंच की जो भी पिन है उनको छोड़ना है और नेक्स्ट ईयर उसमें ही आपका लगभग फिफ्टी परसेंट में फ्रूट लग जाता है। और उसके बाद जब आपको लगभग तीन चार सालों में जब आपका पूरा ही plant seventy to eighty percent बीमों से भर जाएगा तो उसके बाद आपने देखना है कि किस ब्रांच में मैंने कितने बीमे रखने हैं तो उस, फिर उसके बाद आप अपने प्लांट में बीमों की छंटाई कर सकते हो। बट शुरू में आपने लगभग जो भी दो तीन साल या चार साल तक आपने ज़्यादा बीमों की थिनिंग नहीं करनी है, क्योंकि पियर में सबसे बड़ी बात है कि इसमें बीमा थोड़ा सा बनाना मुश्किल हो जाता है। तो क्योंकि उसका बागन भाइयों मैंने वही बोला कि सबसे बड़ा जो कारण है इसका वो यही है कि इसमें ग्रोथ एप्पल के प्लांट के मुताबिक इसमें ग्रोथ ज़्यादा होती है और ये तो सबको ही पता है, जिस चीज़ में ग्रोथ ज़्यादा ज़्यादा होगी तो उसमें फ्रूटिंग बीमा नहीं बनता है। तो इसीलिए आपने ये चीज़ें ध्यान देनी है बागन भाइयों कि जो भी आप, जब आप प्रूनिंग करने जाओ तो आपने ये चीज़ देखनी है कि मेरे प्लांट में कितना इस साल मैंने कैसे प्रूनिंग करनी है, ताकि ना ही हमें आने वाले जो जैसे नेक्स्ट ईयर क्रॉप के लिए नुकसान हो और ना ही हमारे प्लांट में जैसे ज़्यादा आपने बीमों की थिनिंग नहीं करनी है, तब तक नहीं करनी है जब तक कि आपका पूरा ही प्लांट बीमों से भर जाए। तो बान भाइयों, इसके बाद जो मेरी वीडियो बनेगी पियर के ऊपर, तो मैं कोशिश करूँगा कि पैखम पियर की वीडियो भी आप तक जल्दी से जल्दी अपलोड कर सकूँ। तो क्योंकि पैखम पियर थोड़ी सी इस हमारी जो हमारी पुरानी नाशपाती है जिसको हम मोटी डंडी बोलते हैं, उससे थोड़ी सी डिफरेंट है, जो आपको मैं वीडियो के माध्यम से बताऊंगा कि जो भी हमने प्रैक्टिस की है, जो भी हमने इसमें पॉजिटिव और नेगेटिव चीज़ें सीखी है, वो आपको पैखम पियर के बारे में हम अगली वीडियो में बताएंगे। बाकी बान भाइयों, जो इस पियर में आपने एक ही चीज़ ध्यान देना कि जो भी आपके पास दो से लेकर पाँच साल के प्लांट, पाँच साल के प्लांट है, उनमें आपने जब तक ग्रीन टिप ना आए तब तक प्रूनिंग नहीं करनी है। तो आपने कोशिश यही करनी है कि ग्रीन टिप तक छोटे प्लांट में प्रूनिंग ना की जाए, और जो बड़े प्लांट है उसमें तो आप प्रूनिंग कभी भी कर सकते हो, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, वो तो जितना लेट प्रूनिंग करें उतना बेस्ट है। बाकी प्रूनिंग एक काफ़ी बड़ा हमारे लिए काम होता है, तो इसीलिए आप कभी भी प्रूनिंग कर सकते हो। बट सबसे बड़ी जो बान भाई आपने ध्यान देनी है वो देनी है कि जो दो से लेकर पाँच साल का हमारा जो प्लांट है उसमें आपने पूरी कोशिश करनी है कि जब तक ग्रीन टिप ना आए तब तक आपने प्रूनिंग नहीं करनी है। तो बान भाई जो हमारी प्रैक्टिस थी वही आप लोगों से शेयर करते हैं। तो अब मिलते हैं अगली वीडियो में। जो अगली वीडियो पियर की अगर बनाऊंगा तो मैं कोशिश यही करूंगा कि जैसे पैकम पियर की वीडियो आप तक जल्दी से जल्दी अपलोड कर सकूं।